दिल्ली जयपुर राजमार्ग स्थित निम्स विश्वविद्यालय राजस्थान जयपुर के खेल मैदान में Spardha 2020 के उद्घाटन कार्यक्रम का आयोजन किया गया। स्पर्धा के उद्घाटन समारोह में मुख्य अतिथि राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन के उपाध्यक्ष अमीन पठान और विशिष्ट अतिथि राजस्थान भाजपा के प्रवक्ता लक्ष्मीकांत भारद्वाज रहे। रिपोर्ट देखिए।
Spardha 2020 स्पोर्ट्स टूर्नामेंट का आगाज बड़े धूमधाम से हुआ। इसमें 15 अलग अलग प्रकार के खेल खेले जाएंगे। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के तौर पर आमीन पठान ने संबोधित किया।
देखिए, आज जो निम्स के अंदर जो स्पर्धा है, इस इवेंट में मुझे आने का मौका मिला, तो मैं समझता हूं कि देश के जितने भी इंस्टीट्यूशंस है और इवन स्कूल्स और गवर्नमेंट को भी बहुत अवेयर होना चाहिए स्पोर्ट्स के लिए। स्पोर्ट्स ही है जो हमें एक अच्छा इंसान बनाता है, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट पैदा करता है। तो इस तरह के इवेंट होना चाहिए इसके अंदर, और इसको बेहतर कैसे किया जा सकता है उसके लिए काम करना चाहिए। और आज मैंने निम्स में देखा कि बहुत पूरे ऑर्गेनाइज तरीके से इस इवेंट को कर रहे हैं, तो मैं पूरे इनके जो इस जितने भी इसके चाहे वीसी मैम है या जो यहाँ के रजिस्ट्रार है या पूरी जो टीम है, उनको सबको बधाई दूंगा। और इनसे इंस्पायर होके और भी जहाँ पे जो यूनिवर्सिटी है उनको भी इस पे फोकस करना चाहिए, स्पोर्ट्स के अपलिफ्ट के लिए काम करना चाहिए। और गवर्नमेंट्स को भी, गवर्नमेंट्स कर रही है, जो भारत सरकार भी कर रही है खेलो इंडिया, अभी राजस्थान सरकार ने भी वो खेल महाकुंभ करवाया। तो मैं समझता हूँ कि भारत में क्रिकेट तो आगे बढ़ रहा है, लेकिन और खेल में भी हमको तरक्की होना चाहिए।
स्पर्धा कार्यक्रम में विशिष्ट अतिथि राजस्थान भाजपा के प्रवक्ता लक्ष्मीकांत भारद्वाज ने छात्र छात्राओं को खेलों के फायदे बताए।
देखिए, सबसे पहले मेरी बहुत शुभकामनाएं जो उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनको, जो उसके ऑर्गेनाइजर हैं उनको। बहुत अच्छे से सारा इवेंट ऑर्गेनाइज हो और बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पे जो स्टूडेंट हैं सारी कॉलेजेस के वो खेल रहे हैं। अच्छा लगता है जब किसी कैंपस में इस तरह का हेल्दी वातावरण में इस तरह के स्पोर्ट्स इवेंट होते हैं। हमारे देश में इसकी बहुत ज़रूरत है और अगर कोई इस तरह का कैंपस, इतना बड़ा इंस्टीट्यूट इस तरह के आयोजन को प्राथमिकता पे लेता है, लोग बहुत इंस्पायर होते हैं। मेरी बहुत शुभकामनाएं।
कार्यक्रम की अध्यक्षता करते हुए निम्स विश्वविद्यालय के pro vice chancellor doctor Sandhya Khadse ने कहा कि इस तकनीकी युग में खेलों को ग्राउंड पर खेलना जरूरी है। आज की युवा पीढ़ी कंप्यूटर आधारित टेक्नोलॉजिकल गेम्स खेल रही है, लेकिन ग्राउंड पर खेल खेलने से व्यक्ति का सर्वांगीण विकास होता है।
क्रिकेट नर्सिंग और मेडिकल कॉलेज के मध्य खेला गया। इसमें नर्सिंग कॉलेज ने 42 रन से जीत हासिल की। खो खो में फार्मेसी और मैनेजमेंट के मध्य में खेला गया। इसमें 2 पॉइंट से फार्मेसी कॉलेज ने जीत हासिल की। कबड्डी फिजियोथेरेपी और डेंटल कॉलेज के मध्य खेली गई। इसमें फिजियोथेरेपी कॉलेज ने 2 पॉइंट से जीत हासिल की। प्रतियोगिता के पहले दिन 35 अलग अलग प्रकार के मैच खेले गए। कार्यक्रम का संयोजन आशीष माथुर ने किया। इस अवसर पर निम्स विश्वविद्यालय के सभी प्राचार्य, फैकल्टी और छात्र छात्राएं मौजूद रहे। News India के लिए स्पोर्ट डेस्क की रिपोर्ट।
उत्तर।